अगर बेसिक छोड़ने के बाद अगर आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा सब्जेक्टिव में, ठीक है। अब क्या है, scale के बारे में आप लोग को जानना है कि scale होता क्या है और इसका टाइप क्या है, ठीक है। scale जो है तीन टाइप का scale यूज होता है इंजीनियरिंग में। एक तो रिड्यूस scale, एक इनलार्ज scale और एक होता है फुल scale, ठीक है। इन तीनों को पहले समझते हैं कि इन तीनों में क्या अंतर है। फुल scale जो है, हम जो आप लोग जो स्टूडेंट है फर्स्ट ईयर का, ठीक है, वो लोग फुल scale पे काम करते हैं। जैसे मान लीजिए आपको बोला जाता है ना कि 40 एम एम रेडियस का सर्किल ड्रॉ करना है या 5 सेंटीमीटर इंटू 10 सेंटीमीटर का रेक्टेंगल ड्रॉ करना है, तो 5 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर का क्या करते हैं, मान लो रेक्टेंगल ड्रॉ करना है तो आप ड्रॉ कीजिएगा कितना, टेन, मान लो 10 सेंटीमीटर और मतलब जो जितना दिया गया उतना क्या कर रहे हैं, ड्रॉ कर रहे हैं। इसी को बोलते हैं फुल scale. और वन इस टू वन इसका क्या होता है, नोटिफिकेशन होता है। आप वन इस टू वन से क्या करते हैं, इसको रिप्रेजेंट करते हैं किसको, फुल scale को। उसके बाद बात आता है किसका, रिड्यूस scale का। ये है क्या, फुल scale. दूसरा है रिड्यूस scale. अब बात करते हैं कि रिड्यूस scale का क्या काम है। तो रिड्यूस scale देखिए, जैसे मान लिया जाए अगर आप बात करते हैं कि बहुत बड़ा बिल्डिंग बनाना है, ठीक है, जैसे टेन फ्लोर, दस, ट्वेल्व फ्लोर, ठीक है, तो इतना बड़ा अगर बिल्डिंग बनाना है तो क्या इतना बड़ा सीट अवेलेबल है हमारे पास, ठीक है। अगर आप बता रहे हैं कि दस, मान लीजिए अगर ड्राइंग में दिखाना है सौ फीट लंबा, सौ फीट लंबा ड्रॉ अगर दिखाना है तो क्या उस सीट पे सौ फीट लंबा ड्रॉ कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। तो इंजीनियर ने वैसा scale बनाया कि आप उसको मानते हैं, जैसे मैथ में मानते हैं ना, माना कि, तो उसी तरह से हम लोग ड्राइंग में भी क्या करते हैं, मानते हैं, मान लेते हैं कि इसी चीज को अगर रिड्यूस करना है, ठीक है, जो फुल scale दिया है इसी को अब डिपेंड करता है कि कितना में रिड्यूस करेंगे, वन इस टू वन में, टू इस टू वन में। मान लीजिए इसको रिड्यूस करना है थोड़ा हम, ठीक है, इसको हम रिड्यूस करना चाहते हैं टू इस टू वन में, टू इस टू वन में मतलब अगर ये दिखा ऐसा, ये रिड्यूस हो गया, रिड्यूस हुआ कि नहीं हुआ? तो इसको क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे ना कि अगर मान लो 20 सेंटीमीटर है, इसको रिड्यूस कर दिया कितना से, 10 सेंटीमीटर से, तो लिखेंगे ना कि एक सेंट, मान लीजिए जो है ना, इसको scale पे लिखेंगे, इसको scale पे ये लिखेंगे कि मान लो अगर ये हमारा एक सेंटीमीटर बराबर कितना शो कर रहा है, एक सेंटीमीटर बराबर कितना, टू सेंटीमीटर, तो दस सेंटीमीटर बराबर कितना, ट्वेंटी सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर बराबर कितना, पांच सेंटीमीटर, तो दो सेंटीमीटर बराबर, तो यही हमको ड्राइंग में क्या करना होता है, मानना होता है, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, रिड्यूस scale. अब है तीसरा, इन लार्ज scale, ठीक है। अब क्या है कि हमारे इंडस्ट्री में, ठीक है, ऐसे ऐसे कंपोनेंट होते हैं जिसको छोटा व्यू में ड्रॉ करना बड़ा मुश्किल है। जैसे मान लीजिए घड़ी दिख रहा है ना, ये घड़ी इतना छोटा और उसके बाद इसमें गियर लगा होता है। ये गियर इतना छोटा होता है कि जब आप इसको रिपेयर कराने जाएं तो वो नंग आंखों से नहीं देख पाता, सिर्फ आंख से अगर देखना चाहे और उसको अगर निकालना चाहे तो ये पॉसिबिलिटीज नहीं होता है घड़ी जो बनाने वाला होता है कि उस गियर को निकाल पाए और रख पाए। उसके लिए वो कुछ यूज करता है। क्या यूज करता है? मैग्नीफाइंग लेंस, जिसके मदद से उसको क्या करता है, बड़ा दिखाता है। उसको क्या दिखाता है, बड़ा दिखाता है। तो अब बताओ कि उसको देखने और खोलने में समस्या है तो इंजीनियर को ड्रॉ करने में समस्या नहीं है कि वो उतना बनेगा कैसे। तो अब उसके लिए क्या होता है कि उस जो, जो आपको बनाना है ना, उसको बड़ा साइज में बनाता है पहले, ठीक है। जैसे मान लिया जाए कि अगर सिंपल एग्जांपल ये सर्किल है, छोटा है, इसका रेडियस डायमीटर मान लो टू सेंटीमीटर है, दो सेंटीमीटर है। अब इसी को क्या करना है, बड़ा करना है। तो बड़ा करना है तो ये सर्किल मान लो इतना बड़ा हो गया, कैसे हो गया ये मान लो ट्वेंटी, बोलो यहां तक किसी को दिक्कत? ये ट्वेंटी जब हुआ तो इसको क्या किया गया, इनलार्ज किया गया। किस रेशियो में किया गया तो कितना हो गया ये, ये अगर वन सेंटीमीटर बराबर अगर हम टेन कर दें तो देखो वन सेंटीमीटर, ये अगर वन सेंटीमीटर बराबर है तो दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो सेंटीमीटर आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, ठीक है। तो इस कंडीशन में हम ये समझ, समझ गए कि रिड्यूस scale, फुल scale और इन लार्ज scale में क्या है, कहां उसका एप्लीकेशन होगा। बोलो यहां तक किसी को दिक्कत है तो बोलो।
ये क्लियर होना चाहिए, फुल scale क्या होता है, रिड्यूस scale क्या होता है और इनलार्ज scale क्या होता है और तीनों का एप्लीकेशन क्या है। बोलो, दिक्कत है तो पूछ सकते हो, नहीं दिक्कत है। अब देखो इसी में आप लोग को पता, पढ़ना है एक प्लेन scale और एक डायगोनल scale. प्लेन scale वैसा scale होता है जिसके मदद से हम लोग एट अ टाइम दो डायमेंशन मेजर कर पाते हैं, या उसी को बोलते हैं सिंगल डेसिमल। सिंगल डेसिमल हम लोग मेजर कर सकते हैं, ठीक है। आपको मेजर नहीं करना, आपको scale बनाना है। जैसे आप जो नॉर्मल जो स्टील रूल की बात कर रहे हैं, या फिर आपके पास जो नॉर्मल scale 10 सेंटीमीटर या 15 सेंटीमीटर का होता है, वो कौन सा scale है? प्लेन scale है। उसमें देखते होंगे कि एक तरफ अगर सेंटीमीटर लिखा है तो दूसरे तरफ क्या लिखा हुआ है, इंच लिखा है या एमएम लिखा है, ठीक है, जैसा आपका वो है, मगर वो दो ही रहेगा, तीन नहीं रहेगा। तीन रहेगा तो वो डायगोनल scale में चला जाएगा, अगर दो का मेजरमेंट करेगा तो क्या कहलाएगा, प्लेन scale, और तीन का करेगा तो डायगोनल scale. अब, अब जो है हम बात करते हैं कि अब हम लोग इसको ड्रॉ कैसे करते हैं, ठीक है। प्लेन scale में हम लोग क्या करना है, बैठ जाओ, खड़ा का है। प्लेन scale में हम लोग अब इसका प्रोसेस है, स्टेप कैसे इसको ड्रॉ करते हैं इसके बारे में हम देख, देखेंगे, ठीक है। पहला हम लोग क्वेश्चन पढ़ने के पहले देखते हैं कि क्या उसमें आरएफ दिया है कि नहीं दिया है। आरएफ का मतलब होता है रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, ठीक है। आरएफ शॉर्ट में जिसको बोलते हैं, आरएफ जो होता है रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, ठीक है, रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन आरएफ। अब सुनिए, क्वेश्चन में या तो आरएफ डायरेक्ट दिया रहेगा, नहीं तो इनडायरेक्ट निकालना होता है। आरएफ का भी फॉर्मूला होता है लेंथ ऑफ ड्राइंग, ठीक है, length of drawing divided by actual length of drawing, ठीक है। एक्चुअल लेंथ ऑफ ड्राइंग जो होता है, आरएफ का जो फॉर्मूला होता है वो length of drawing divided by actual length of drawing. अगर आरएफ डायरेक्ट नहीं दिया है तो पहले प्लेन scale या डायगोनल scale का क्वेश्चन अगर बनाना शुरू करेंगे तो पहला बात ये चेक करेंगे कि क्या उसमें आरएफ दिया है कि नहीं। अगर आरएफ नहीं दिया है तो ये डाटा देखेंगे कि उसमें आरएफ निकालने का ऐसा कुछ दिया है कि length of drawing divided by actual length of drawing दे रखा है कि नहीं देख रहा है। अब हम लोग पढ़ते हैं क्वेश्चन को।
Construction of construct scale of one is to four, जैसा ही one is to four, one is to three, one is to five, one is to eight, कुछ भी ऐसा दे रखे, मतलब वो डायरेक्ट आर एफ दिया है, ठीक है। आर एफ जो होता है यूनिट लेस क्वांटिटी होता है, ठीक है, उसका कोई भी यूनिट नहीं होता है, ठीक है। तो आर एफ इसमें डायरेक्ट दिया, खुशी का बात है, हमको आराम हुआ, नहीं तो आर एफ निकालना होता। उसके बाद कहता है कि 100 centimetre and long enough measure up to 5 decimetre. अभी जस्ट चर्चा किए थे कि जो scale हम प्लेन scale ड्रॉ करेंगे उसमें दो यूनिट होगा, एक यूनिट तो क्या है सेंटीमीटर है और दूसरा यूनिट क्या है डेसीमीटर है। अगर दो यूनिट है तो प्लेन scale है, सिंगल सिंगल यूनिट में भी ड्रॉ होता है, मगर तीन यूनिट हो जाएगा तो वो क्या कहलाएगा, डायगोनल scale कहलाएगा।